धन्यवाद।
2019 की जीत, सरकार बनी, 303 सीटें मिली, लेकिन उन 303 सीटों में जो सबसे ताकतवर, सबसे महत्वपूर्ण, सबसे रोचक सीट थी वो आपकी थी। और वो इसलिए क्योंकि दशकों दशकों एक पार्टी का किला वहां पर बना था, आप हार चुकी थी, उनको आपको अंदर तक नहीं आने दिया गया था और उसके बाद आपने उसे ढाया। मुझे नहीं पता ये बात आपको पता है या नहीं पता है कि उस जीत के बाद ये कहा कि युद्ध में खूब लड़ी मर्दानी और राजनीतिक लड़ाई में खूब लड़ी ईरानी। ये चैलेंज जब आपने पा लिया तो आपको लगा done, mission Rahul over, accomplished.
कभी ध्येय मिशन राहुल का था ही नहीं। मिशन शायद इस बात का था कि 2014 में जिस लोकसभा क्षेत्र में मैं गई, मात्र 20 से 25 दिन की अवधि में 3 लाख लोगों ने मुझ पर भरोसा किया और 5 साल उन्हें अकेला छोड़ना और उनको उनके हाल पर छोड़ देना मुझे उचित नहीं लगा। मैं उन 3 लाख लोगों के लिए जिन्होंने मुझ पर 20 दिन में मात्र विश्वास कर लिया, उनके लिए बार-बार अमेठी लौटी। और 2019 की जो जीत है वो जीत मेरी नहीं, वो जनता की इसलिए है क्योंकि वहाँ पर जनता गांधी खानदान के विरोध में उठ पड़ी और मैं मात्र उसका प्रतीक बनी। तो मेरे लिए 2019 जनता की जीत का सबसे बड़ा प्रमाण है। और अगर उससे कोई मेरे लिए टेक अवे है तो मात्र इतना कि मिशन ये था कि उन 3 लाख लोगों की आवाज़ बनूं और परिणाम ये निकला कि अमेठी की दीदी बन बैठी।
आपने कहा है कि आप अमेठी की दीदी हैं। आप, आपने अमेठी वालों को कहा कि आपने एक दीदी को चुना है। मुझे पता है पचपन हज़ार एक सौ बीस वोटों से आपने राहुल गांधी को हराया, एक साल हो गया है उसको, आपको दो मंत्रालय सौंप दिए गए हैं। सांसद स्मृति ईरानी ने इस एक साल में अमेठी के लिए ऐसा क्या कर दिया जो सालों तक गांधी परिवार नहीं कर पाए? मतलब है आपके पास तैयार वो डेटा?
मेरे पास लिस्ट तैयार है 10,000 करोड़ के कामों की और साल पूरा नहीं हुआ है। आज अगर आप अमेठी जाएं तो समरेता की एक सड़क है जिसके दोहरीकरण के लिए लगभग 30 साल से लोग संघर्ष कर रहे हैं। 20 तारीख को उस रोड के चौड़ीकरण सौंदर्यकरण का एक आशीर्वाद मुझे उत्तर प्रदेश सरकार से मिला, क्योंकि हम लोग निरंतर इसको फॉलो अप कर रहे थे। अमेठी में, अमेठी के इतिहास में पहली बार सैनिक स्कूल आ रहा है।
अमेठी के इतिहास में पहली बार सरकारी एक भवन बन रहा है जो विश्राम घर कहलाता है, वहाँ पर आज तक सर्किट हाउस तक नहीं था। अमेठी में पहली बार अब मेडिकल कॉलेज बनने जा रहा है। अमेठी में पहली बार ए के दो सौ तीन की पाँच हज़ार करोड़ की लागत की फैक्ट्री बन रही बन रही है। ऐसे कई अनगिनत काम हैं। कुछ लोगों के आंखों से अगर देखो तो कई काम छोटे हैं, लेकिन अमेठी के छोटे ही सपनों को साकार करने के लिए मैं वहाँ पर चुनी गई हूँ और मुझे इस बात का बहुत बहुत संतोष है कि आज मैं दस हज़ार करोड़ के काम एक साल पूरा नहीं हुआ उसमें मैं अमेठी में गिनवा सकती हूँ।
दस हजार करोड़ के काम आपने लगभग जो है कर दिए हैं पूरे, या उसको हरी झंडी मिल चुकी है?
वो सारे ऑनगोइंग शुरू हो चुके हैं। पाँच हज़ार करोड़ की फैक्ट्री का उसके घोषणा तो प्रधानमंत्री जी ने स्वयं आकर करी।
हम्म हम्म
समरेता की जो सड़क है, मैंने जिसका उल्लेख अभी किया, सैनिक स्कूल जो है, इन सब का शिलान्यास और काम शुरू हो चुका है। तीन हज़ार करोड़ की तो सिर्फ सड़कें हैं।
अमेठी राहुल अमेठी राहुल गांधी को मिस करती है?
पता नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अमेठी की जो परिभाषा हो गई थी वो एक ख़ानदान तक सीमित थी। आज जब लोग अमेठी को देखते हैं तो अमेठी की वो 20 से 25 लाख की जनता दिखाई देती है, उनकी आकांक्षाएं दिखाई देती है, उनकी दरकार दिखाई देती है। आज अमेठी चिन्ह बन चुका है एक साधारण हिंदुस्तानी का, उस वीआईपी का नहीं जो उस हिंदुस्तानी को विकास से वंचित रखता था।
सुना है आपने मकान वगैरह वहां पर बनाने की सोच ली है, मतलब आप घर बसाएंगे अब वहां पर?
जी जी जी, शुरू हो चुका है उसका काम भी।
काम शुरू हो चुका है।
जी।
तो मुंबई, दिल्ली और अमेठी,
मुंबई तो बहुत पहले छूट गया था, तो हाँ दिल्ली और अमेठी अब।
पर फ्राइड राइस तो वहीं जाकर बनाती हैं आप।
जी?
फ्राइड राइस तो वहीं जाकर बनाती हैं आप।
नहीं आ, रूबिका जी, मुझे लगा एबीपी न्यूज़ में कम से कम सही न्यूज़ आएगी। वो फ्राइड राइस जो पक रहा था वो दिल्ली में ही पक रहा था।
<laughs> दिल्ली में पक रहा था।
हाँ, दिल्ली में पॉलिटिक्स के साथ साथ घरों में खाना भी पकता है।
हाँ, ऑफ कोर्स। जिन लोगों को नहीं पता है खिचड़ी, जिन लोगों को नहीं पता है, स्मृति ईरानी जैसा अभी शशि जी कह रहे थे कि अलग-अलग किरदार निभाती है और बहुत खूबसूरती से निभाती है। इंस्टा पर आप इन्हें फॉलो करेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि ये जो संसद में दहाड़ती हुई मंत्री हैं वो वहाँ इंस्टाग्राम पर अपने परिवार के बारे में, अपने बारे में, अपने हेयरकट के बारे में देश और दुनिया को बताती हैं। स्मृति, किस तरीके से आप ये सारी चीज़ें एक साथ डील करती हैं? मतलब देखिए, आपके पास महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है स्मृति, आप महिला के अनेक रूप दिखा रही हैं, पर कोई ऐसा रूप है जो आप छुपा रही हैं? वो चैलेंज वो चैलेंज।
मुझे नहीं लगता कि ज़िंदगी में चैलेंजेस, चुनौतियाँ आपका जेंडर देखकर आती हैं। मुझे नहीं लगता चुनौतियाँ ये देखकर आती हैं कि आप किस भवन में अथवा किस शहर में खुद रहती हैं। चुनौतियाँ जब आती हैं तो शायद आपका हौसला अफजाई करने के लिए आती हैं। हमें बचपन से सिखाया जाता है कि भगवान भी उनके सामने चुनौती को प्रस्तुत करते हैं जिसमें इतना मादा हो कि वो उसके समाधान तक पहुंच सके। और शायद प्रभु की असीम कृपा रही कि जब जब चुनौतियां मेरे सामने आईं तब तब प्रभु की कृपा से मैंने समाधान तक या सफलता तक पहुंचने का प्रयास किया और उस प्रयास में सफल भी रही।
चुनौतियों की आप बात कर रही हैं, इस वक्त आपकी सरकार की सबसे बड़ी चुनौती सीएए पर देश भर में हो रहा विरोध है। आप महिला एवं बाल विकास मंत्रालय संभालती है, आपके दफ्तर से 15 किलोमीटर की दूरी पर बहुत सारी बुजुर्ग औरतें, बहुत सारी महिलाएं अपने बच्चों को गोद में लेकर बैठी हुई हैं। मैं पहले उस पर आपकी टिप्पणी चाहती हूँ और फिर थोड़ा आगे बढ़ूंगी।
मुझे लगता है कि जब गोद में खेलते हुए बच्चे को सड़क पर खड़े होकर ये कहा जाता है कि बोलो कि हम देश के प्रधानमंत्री का कत्ल कर देंगे, तो कहीं ना कहीं वो ममता की परिभाषा नहीं है। जब गोद में खेलते बच्चे को कहा जाता है कि आईन को अपने नामंजूर कर दो, अपने संसद का विरोध करो, तो वो ममता की परिभाषा नहीं है। गोद में बिलखते खेलते बच्चे को जब चार महीने की ठंड में मार दिया जाता है तो वो जिहाद का प्रतीक नहीं है।
आप जाकर उन महिलाओं को समझाना नहीं चाहेंगी?
मुझे लगता है कि सरकारी तंत्र के साथ-साथ जो भी हिंदुस्तानी कानून जानता है, पढ़ता है या समझने की कोशिश करता है, वो ये समझता है कि पाकिस्तान में हालात कुछ ऐसे कि वहाँ पर तेरह चौदह साल की हिंदू हो या सिख बेटी हो या क्रिश्चियन बेटी हो, उसको अगवा किया जाता है क्योंकि वो उस माइनॉरिटी से है। उसका बलात्कार किया जाता है, बलात्कारी के साथ उसका ब्याह रचाया जाता है। और जब वो परिवार हिंदुस्तान की शरण मांगते हैं तो एक हिंदुस्तानी होने के नाते मेरा ये गौरव है कि मेरा देश कहता है मोदी के नेतृत्व में उनको शरण दो,
आप अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश की उन महिलाओं के बारे में सोच रही, हिंदुस्तान की महिलाओं के बारे में क्यों नहीं सोच रही? आप पर यह आरोप लग सकता है।
क्योंकि सीएए अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के उन परिवारों तक सीमित है, हिंदुस्तान की महिलाओं पर वो लागू नहीं होता।
नहीं, मैं प्रदर्शन कर रही महिलाओं के बारे में।
मैं प्रदर्शन करने वाली महिलाओं की ही बात कर रही हूँ, वो उन पर लागू नहीं होता, वो हिंदुस्तान के आवाम है।
हम्म, तो आप उन्हें समझाने के लिए किसी तरह का कोई प्रयास नहीं करेंगे?
मुझे लगता है कि जब आपका मकसद समझना ना हो, जब आपका मकसद ये हो कि हमारी बात एक राजनीतिक प्लेटफॉर्म बन जाए, तो उनको पूरा अधिकार है कि वो सड़क साठ या सत्तर दिन रोक कर बैठे।
ये उनका अधिकार है कि अगर दूसरे नागरिकों को सहूलियत नहीं होती तो ना हो। ये उनका अधिकार है कि अगर वो सड़क पर खड़े होकर अपने बच्चों से बुलवाएं कि मोदी का कत्ल होगा तो इस अधिकार का वो पूरा पालन कर रहे हैं।
वो बुजुर्ग,
मैं क्या समझाऊं जाकर उनको जो देश के प्रधानमंत्री को मौत के घाट उतारने की बात करते हैं? मैं क्या जाकर समझाऊं उनको जो कहते हैं कि हिंदुस्तान के टुकड़े होंगे? मैं क्या जाकर समझाऊं उनको जो कहते हैं कि हमारी कब्रें खोदी जाएंगी? मैं क्या समझाऊं उनको जो कहते हैं कि हम पंद्रह करोड़ हैं, पंद्रह मिनट हमारे हाथ छोड़ दो? मैं क्या समझाऊं? मैं मात्र इतना कर सकती हूं कि जो हिंदुस्तान में विश्वास करते हैं, उन्होंने भले ही मोदी के लिए वोट किया हो या ना किया हो, उनके संरक्षण के लिए अपने मंत्रालय के माध्यम से पोषण अभियान में हर गरीब महिला के पास सुविधा पहुंचाऊं। ये मेरी जिम्मेदारी है जिसका मैं निर्वाह कर रही हूं।
हम्म, तो आप ये कह रहे हैं कि आप अपना काम करते चली जाएंगी, कर्तव्य करती चली जाएंगी, लेकिन अगर इस तरीके से
जैसे अटल जी ने कहा था रूबिका जी, कर्तव्य पथ पर जो मिले ये भी सही वो भी सही, वरदान मांगूंगी नहीं।
जो डर और जो भय है स्मृति, मैं उस, मैं उस डर को आप
आप रूबिका जी माइनॉरिटी परिवार की हैं। मेरी नज़र में अगर आप आपको देखूं मैं, तो मेरा ये मानना है ये हिंदुस्तान सबका है, इसमें माइनॉरिटी मेजॉरिटी कोई नहीं, क्योंकि आप भी उतनी हिंदुस्तानी हैं जितनी कि मैं।
बेशक कतई नहीं,
आपको डर लगता है अपने देश में? खत्म।
मुझे डर नहीं लगता है क्योंकि मैंने सीएए का वो पूरा जो खाका है वो पढ़ा है।
वही मैं कह रही हूँ, कितने लोग हैं ऐसे जो उस प्लेटफॉर्म पर जा रहे हैं, सलमान खुर्शीद टाइप, जो आज़ादी के नारे दिलवा रहे हैं, इतने वरिष्ठ वकील हैं, क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं कि कौम को बैठकर समझाया जाए कि ये कानून जो संसद का है, क्या इस देश का संसद देश के किसी भी नागरिक के साथ ऐसा पक्षपात कर सकता है?
मुझे डर इसलिए नहीं लगता है,
ये कौन मान सकता है?
कानून पक्षपात नहीं कर रहा है, लेकिन जो बयान आ रहे हैं वो साफ तौर पर दिखा रहे हैं,
कानून का विरोध में ही तो बैठे हैं, बयान के विरोध में नहीं बैठे हैं,
लेकिन वो बयान उनको डर और भ्रम में डाल रहा है ना।
कानून के विरोध में बैठे हैं, क्योंकि बयान तो देश का प्रधानमंत्री स्वयं दे चुका है। इसीलिए कह रहे हूं कि कानून के विरोध में बैठे हैं, संसद के विरोध में बैठे हैं, आइन के विरोध में बैठे हैं, हिंदुस्तान के विरोध में बैठने का अधिकार है उनको, बयान के खिलाफ नहीं बैठे हैं।
नहीं, एक, एक, एक,
गोल पोस्ट चेंज नहीं हो सकता रूबिका जी।
एक, एक माहौल बनता है ना, उसमें कानून आ गया, वो माहौल बयानों का आ गया।
वही मैं कहती हूँ कि हमको ये निर्णय, हमको ये निर्णय करना पड़ेगा कि अगर देश की आहुति देने का माहौल बनाया जाता है तो क्या हम उसमें स्वाहा होने को तैयार हैं?
ये निर्णय हमको हिंदुस्तानी के नाते करना पड़ेगा।
तो आप उनको छोड़ देंगे अकेला?
वो मेरे साथ हैं क्या? मुझसे बात करने आए जो मैं छोड़ दूं?
वो हिंदुस्तान का हिस्सा है स्मृति जी।
छोड़ा, हिंदुस्तान का हिस्सा है और इसीलिए उनको हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान की आवाम, हिंदुस्तान की, अ, हमारी जुडिशल बॉडीज पूरा अधिकार देते हैं कि आप बोलो ना, आप बोलो, आप सड़क को ब्लॉक करो, आप भारत के टुकड़े होने का नारा लगाओ, अगले दिन आप हवन करो, तीसरे दिन आपको जो करना है करो। लेकिन रूबिका जी, कहाँ ये लिखा है कि आप बोल रहे हो तो ये मेरी मजबूरी होनी चाहिए कि मैं आपके पास आऊं और जो समय मैं किसी और औरत की मदद करने के लिए लगा सकती हूं उस समय को मैं वहां पर दूं। आज जब मैं आपके साथ ये समय बिता रही हूँ, शशि जी ने कहा ना कि स्मृति ने एक बार कह दिया था कि मैं नहीं आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? अभी हम लोग बैठकर पॉक्सो का कानून है जिसमें शारीरिक शोषण बच्चों का ना हो, उसके तहत हर ज़िले में बहुत सारी सरकार की इकाइयों के साथ जा रहे हैं ताकि हर ज़िले के स्कूल को, हर ज़िले के काउंसलर को, हर ज़िले के प्रशासन को हम लोग एकजुट कर सके ताकि बच्चों का संरक्षण हो सके।
हम्म।
अब आप मुझे बताइए, मंत्री के नाते क्या मुझे ऐसे कार्यक्रमों में और ऐसे प्रयासों में समय नहीं देना चाहिए, या मुझे भ्रमित होना चाहिए कि हाँ आज ये हेडलाइन है तो मैं हेडलाइन को चेस करूं, समाधान को चेस ना करूं?
तो वो आपके काम पर असर नहीं डाल रही हैं।
मैं ये जानती हूँ रूबिका जी कि आज अपेक्षा है कि 10 बजे के 10 बजे के कार्यक्रम में मैं एक बयान दूं और 12 बजे ओवैसी साहब आके उस बयान के ऊपर अपना बयान दें।
दस लाख लोग, स्मृति जी। हम्म। अच्छा, ये जो बयानों का खेल है, एक और सोशल मीडिया पर ट्विटर खेल भी बड़ा चलता है। अक्सर आप राहुल गांधी पर अटैक करती है, शायद ये पहली मर्तबा है जब आपके साथ वो सहमति जता रहे हैं। आपकी फोटो आपको याद है ना, वो गैस सिलेंडर लेकर आप बैठी हुई हैं और डेढ़ सौ रुपये बढ़ गया था, इजाफा हो गया था।
देखिए रूबिका जी, कसक होती है एक, जब एक छटाक भर औरत एक बड़े खानदान के वारिस को धूल चटा दे तो कहीं ना कहीं दुख तो होता ही है।
लेकिन वो तो गैस सिलेंडर के बढ़े हुए दामों पर बात कर रहे थे।
नहीं, वो गैस सिलेंडर के साथ बैठी हुई महिला के संदर्भ में कसक निकाल रहे थे।
राहुल गांधी को आपने हरा दिया, लेकिन उनकी बहन आजकल यूपी में बहुत एक्टिव है।
मुझे लगता है वो कांग्रेस में ज़्यादा एक्टिव है क्योंकि उनका द्वंद्व किसी राजनीतिक दल से नहीं, अपने ही दल में अपनी जगह बनाने का चल रहा है।
योगी जी जो यहाँ इस राज्य के सीएम हैं, उन्होंने हर बार एक ऐसे बयान से शुरुआत की है जो कहीं ना कहीं उस माइनॉरिटी सेक्शन को जिससे आपकी हमेशा टसल चलती रही है।
कहाँ चलती है टसल?
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। स्मृति जी, आप भी अच्छे से जानती हैं कि वो जो थोड़ी सी कसक है इस पार्टी में और इस कम्युनिटी में, उस कसक का बहुत नाजायज़ फ़ायदा उठाया जाता है अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से, आइडियोलॉजीज़ की तरफ से।
जी देखिए, ये सत, एक बात, एक सत्य मैं आपको बताना चाहूंगी।
क्या उसका क्या क्या उसको पाटने की कोशिश आप लोग नहीं कर पाए?
ये राजनीतिक दल, चाहे वो कांग्रेस हो या कोई और पक्ष हो, ये नहीं चाहेंगे कि माइनॉरिटी और भारतीय जनता पार्टी में किसी भी प्रकार का समन्वय हो, क्योंकि 70 साल की आज़ादी में इनकी राजनीति भय के आधार पर चली है। और भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कहती है कि आप पक्षपात की राजनीति नहीं, विकास की राजनीति करो। नरेंद्र मोदी मात्र उनके प्रधानमंत्री नहीं जिन्होंने 303 सीटों पर हमें वोट दिया, हम उनके भी सेवक हैं जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया।
हम्म।
जब नरेंद्र मोदी ने 5000 करोड़ की फैक्ट्री अमेठी में ऐलान की, घोषित की, तब मैं सांसद वहां नहीं थी, राहुल गांधी थे। राजीव गांधी के नाम से एक पेट्रोलियम का इंस्टीट्यूट चलता है, यूपीए की सरकार में उसको अट्ठन्नी तक नहीं दी गई और नरेंद्र मोदी ने 400 करोड़ दिए। ये खबरें इसलिए बाहर नहीं आएंगी क्योंकि इन खबरों को पढ़ के कोई मोदी को गाली नहीं दे पाएगा। फर्क सिर्फ इतना है।
आप ये कह रही हैं कि सरकार से प्रॉब्लम नहीं है, मोदी से प्रॉब्लम है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
मोदी मोदी से प्रॉब्लम किसको है? कम्युनिटी को है, विपक्षी दलों को है?
कम्युनिटी की बात नहीं करें, विपक्ष के लोगों तो है ही विपक्ष। आप मुझे बताइए रूबिका जी, इससे पहले का जो सत्र हुआ, अभी नहीं, जो इससे पहले का सत्र हुआ, उसमें कांग्रेस के नेताओं के इशारे पर केरला से दो एमपीज मेरी तरफ आए मारने।
हम्म 2014।
जो सत्र अभी गया उसमें कांग्रेस का एक एमपी डॉक्टर हर्षवर्धन तक पहुंच गए थे उनको हाथ दिखाते हुए। आप बस बदल कर देखिए, अगर भाजपा का कोई सांसद ऐसा करता तो कयामत आ जाती।
तो ये बात हजम नहीं हो पा रही है।
आप अगर अभी जो वारिस पठान का आया स्टेटमेंट,
हम्म
पलट कर देखिए स्टेटमेंट, अगर भाजपा का कोई इस प्रकार से कहता तो। इसीलिए कह रही हूं, जानबूझकर माइनॉरिटी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में कांग्रेस पार्टी हो या उनके समर्थक दल हो, नहीं चाहते कि कोई समन्वय हो, विकास की कोई बात हो, क्योंकि नुकसान कांग्रेस को और उनके साथी दलों को होने वाला है।
और नरेंद्र मोदी जब,
लेकिन इसमें इस इस आग में स्मृति जी घी का काम तो गिरिराज सिंह जैसे आपके मंत्री भी तो करते हैं, जब ये कहते हैं कि मैं बहुत दुखी हूं कि हमारे पूर्वजों ने सारे मुसलमानों को पाकिस्तान नहीं भेज दिया। जब वित्त राज्य मंत्री नारे लगाते हैं देश के गद्दारों को, कपिल मिश्रा ट्वेंटी वर्सेस एटी करते हैं, ये तब ये सारे वो बयान है ना जो घी का काम कर रहे हैं।
मुझे लगता है, मुझे लगता है रूबिका जी आज, रूबिका जी आप, आप मुझे बताएं, मध्य प्रदेश में नसबंदी का काम कर रहे हैं कमलनाथ जी,
वापस ले लिया उन्होंने आदेश, वापस ले लिया।
राजस्थान में एक दलित लड़के की एनस में रॉड घुसा रहे हैं, सलमान खुर्शीद बेनजीर भुट्टो का वो बयान कि आज़ादी होनी चाहिए इस देश में, उसको शाहीन बाग में दोहरा रहे हैं। ये सुर्खियां कभी नहीं बनती। आज़ादी का जो नारा लगता है, चाहे वो जेएनयू में लगे या शाहीन बाग में लगे, वो नारा क्या है? नब्बे के दशक में कश्मीरी पंडितों को घर से निकाला गया जब आज़ादी का नारा दिया गया, घरों से निकालकर उन्हें मौत के घाट उतारा गया, कहा गया अपनी बेटियां छोड़ जाओ, हम हिंदू की बेटियों से निपट लेंगे। आप इतिहास को एक छंद में नहीं देख सकते, पूरे इतिहास को देखिए।
लेकिन लेकिन आप बिल्कुल सही कह रही हैं, आप
लेकिन नहीं होता। वही दिक्कत है रूबिका जी। प्रॉब्लम यह है कि हम चाहेंगे कि जो हमें सनसनीखेज लगता है उसी पे चर्चा हो, पूरे विषय पर चर्चा ना हो।
आपको अपने हिसाब का दिख रहा है और मुझे यहाँ दोनों के हिसाब का दिख रहा है।
नहीं नहीं,
स्मृति जी, आप ही का
एक सेकेंड, आपका काम ही नहीं है देखना, आपका काम है रिपोर्ट करना।
नहीं नहीं, मेरा काम है देखना, तभी तो मैं पूछ पाऊंगी, देखूंगी नहीं तो पूछूंगी कैसे?
तो आप मुझे बताइए, इस मंच पर सलमान खुर्शीद को बुलाकर पूछिए कि कश्मीरी पंडितों को जब निकाला गया और पाकिस्तान से आज़ादी का नारा उठा तो क्यों वो उस नारे को दोहराते हैं देश की राजधानी में?
उनसे लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं।
आप पूछिए क्यों राहुल गांधी जाकर समर्थन करते हैं उन लोगों का जो कहते हैं भारत के टुकड़े होंगे। उसका जवाब तो अमेठी की जनता ने दे दिया, और हिंदू ने भी दिया और मुसलमान ने भी दिया।
हम्म,
अमेठी में है मुसलमान जिसने राहुल को मुंह तोड़ जवाब दिया कि भारत के टुकड़े नहीं होंगे।
वो आपके साथ खड़े रहे, वो आपके साथ खड़े रहे।
मैं वही कह रही हूं कि जब आप मुझे एक सांसद के नाते भी बात करती हैं, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी है मुसलमान, लेकिन उनके लिए भी मैं उतनी ही दीदी हूं जहां सुरेश पासी बैठे हैं, जितनी मैं इसकी दीदी हूं उतनी उनकी भी दीदी हूं।
हम्म।
हमने रिश्तों को कभी धर्म से नहीं तोड़ा।
नहीं, लेकिन ये आप अमेठी से आपकी मोहब्बत एक अलग किस्म की है।
मैं आपको नहीं, मैं आपको अपना उदाहरण, मैं, मैं भी केंद्रीय मंत्री हूँ जी, मैं केंद्रीय मंत्री हूँ और मैं अपने जी, मैं बेबाकी से ही बोल रही हूँ रूबिका जी।
मैं एक केंद्रीय मंत्री से मैं सवाल पूछ रही हूँ। हाँ, आप ही से, आप केंद्रीय मंत्री हैं, दमदार शख्सियत है जो बेबाकी से अपनी बात रखती है।
एक और आपको उदाहरण देती हूँ। एक फिल्म आने वाली है तापसी पन्नू की, वो डेली मेरे पार्टी को, मेरी आइडियोलॉजी को डेली कुछ ना कुछ अनाप शनाप बोलते हैं, अनुभव बोलता है। लेकिन मैंने कहा फिल्म है घरेलू हिंसा पर, मैं आपकी आइडियोलॉजी से वाकिफ नहीं हूँ या उसका समर्थन नहीं करती, लेकिन घरेलू हिंसा का जो इशू आपने उठाया है उसका मैं पूर्ण समर्थन करती हूँ।
हम्म,
तो कई चीजें हैं हमारे देश में जिसमें हमारे मत अलग होते होंगे, मतभेद हो सकता है, मनभेद ना हो, ये हमारा प्रयास होना चाहिए।
लेकिन आपको दुख होता है जब इस तरीके के बयान आपकी पार्टी से निकल आते हैं?
मुझे दुख होता है जब भारत के टुकड़े होने की बात करते हैं और राहुल गांधी उसका समर्थन करते हैं। मुझे दुख होता है जब हिंदुस्तान की फौज से पूछा जाता है प्रमाण दो कि तुमने पाकिस्तान में क्या बॉम्ब किया। मुझे दुख होता है जब कहा जाता है कि चिकन नेक को काट दिया जाएगा और उसको बोलने वाले का प्रोत्साहन किया जाता है। मुझे दुख होता है जब राइट विंग की औरतों को डेली गाली बकी जाती है, हमारे बच्चों को धमकाया जाता है और लिबरल फील्ड से कोई उठकर हमारा समर्थन नहीं करता। मुझे उसका भी दुख होता है।
उसका तो आपको होगा, लाजमी है, लेकिन दुख क्या दूसरी तरफ से नहीं होता है आपको?
हाँ, नहीं, मैं ये जानना चाहती हूँ, मैं ये जानना चाहती हूँ कि फिर वो दुख आपका दुख क्यों नहीं बनता? हम किस प्रकार की अब एक इंसानियत के दौर में हैं कि अगर एक राइट विंग औरत है तो उसको आप गाली बक सकते हैं, तब हमारे अंदर का वो रोष जागृत नहीं होता कि आज फैशनेबल हो गया है, अगर हम राम का नाम ले तो कम्युनल, वो हनुमान चालीसा पढ़े तो सेक्युलर।
इस बात में तो आपकी दम है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये अब आप अगर हाथ लगा देंगे किसी भी चीज़ को, मुझे लगता है ये पानी भी भगवा हो जाएगा। ये ये बहुत क्लियर है।
अगर भगवा का मतलब अपने देश पे फक्र करना है तो मुझे फक्र है कि मेरा रंग भगवा है।
वैसे बहुत कम लोग जानते हैं कि इस्लाम में भगवा जो है चिश्ती रंग कहलाता है और बाकायदा स्मृति जी यहाँ पे बहुत से ऐसे बुजुर्गान दीन हैं जिनको इस रंग से बेहद मोहब्बत थी। बहुत कम लोग हैं जिनको इस बात का एहसास और जान पाए हैं।
रूबिका जी, मेरे नाम के साथ ईरानी जुड़ा है। मैं भी विदेश में कई एयरपोर्ट्स पर रोकी गई हूँ और मुझसे पूछा गया है कि ईरानी कौन सा वाला ईरानी है, और जब वो फॉरेन एयरपोर्ट्स में मुझे रोका जाता है तो मैं कहती हूँ ये हिंदुस्तान वाला ईरानी है।
बहुत खूब।
तो ऐसा नहीं है कि ये एहसास या फिर ये सारी आ, कहीं ना कहीं ये सारी घटनाएं मेरे साथ नहीं हुई हैं, हुई हैं, लेकिन ये मुझ पे निर्भर करता है कि मैं उसका जवाब कैसे दूं। मुझे भी पूछा गया था कि औकात क्या है तुम्हारी, जो राहुल गांधी को चुनौती देती हो, बहुत बड़े घर का लड़का है। ऐसा नहीं है कि हम सबके जीवन में ऐसे पल ऐसे क्षण नहीं आते। हम उन क्षणों में किस प्रकार से व्यवहार करते हैं वो हमारे संस्कार को, हमारी मर्यादा को परिभाषित करता है।
आप जानती हैं ना, नए दौर का नया नज़रिया, आज इस समागम का ये थीम है, मरकज़ है। ये जो नया दौर है, मैं 2019 की ही बात कर लेती हूँ, एक नया नज़रिया जिसमें विश्वास शब्द जोड़ा गया था, उस विश्वास को स्मृति ईरानी कैसे पाटेंगी या कैसे पाएंगी? मैं अक्रॉस कम्युनिटीज़, अक्रॉस धर्म, अक्रॉस सेक्स बात कर रही हूँ।
पिछले दो दिनों में प्रधानमंत्री ने एक चीज़ भेंट की, चढ़ाई, वो क्या थी रूबिका जी?
चादर थी,
कहाँ,
अजमेर शरीफ।
कितना बड़ा वो न्यूज़ बना
कितनों को पता है ये बात वैसे?
और न्यूज़ कितनी बनी,
हाथ खड़े कीजिए आप, यही कितनों को पता है कि
न्यूज़ कितनी बनी जब प्रधानमंत्री उनसे मिले जो रामलला के भव्य मंदिर के निर्माण में अपना योगदान दे रहे हैं। उसी से आपको पता चल जाएगा कि जिसकी जैसी नज़र उसकी वैसी खबर।
वैसे न्यूज़ उस वक्त भी बनी जब उद्धव ठाकरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए गए थे।
तो उसमें बुराई क्या है? मैं उद्धव भाई को जानती हूँ पिछले 20 साल से, तो बात करना बंद कर देंगे मुझसे?
हाँ,
भाई कहती हूँ, अचानक अगर किसी और के साथ रिश्ता जोड़ लिया तो भाई त्याग कर देता है क्या, बहन की ओर देखेगा नहीं? ये बात और है कि जब मैदान जंग में उतरा जाता है तो भगवान कृष्ण को याद किया जाता है।
ये भगवान कृष्ण किस तरफ इशारा था स्मृति जी?
भगवान कृष्ण कहते हैं कि अधर्म के साथ ना हो, इसीलिए हम कांग्रेस के साथ कभी नहीं हो सकते।
आजकल बिहार भी बड़ा रुख किया जा रहा है, अलग-अलग समीकरण बनाए जा रहे हैं जो कभी
भाई मोदी ने लिट्टी चोखा क्या खाया, सबकी नज़र बिहार पे पड़ गई।
<laughs> आप गई थी क्या हुनर हाट? आई थिंक आप गई थी,
मैं अलग से गई थी और उस दिन मेरे स्कूल की जो नन्स हैं वो वहाँ पे शॉपिंग कर रही थी,
अब जिन्होंने आपको पढ़ाया।
तो जिन्होंने मुझे पढ़ाया वो वहाँ पर सामान देखने आई थी कि स्कूल का कुछ सामान यहाँ से ले सकते हैं।
हम्म।
तो मेरे लिए तो हुनर हाट डबल धमाका हो गया, स्कूल की यादें भी ताज़ा हो गई और नकवी जी ने बहुत बढ़िया काम किया है। आ, मैंने उनको फ़ोन भी किया, काफ़ी मेरे बहुत सीनियर हैं, 20 साल से उनके साथ काम कर रही हूँ और कई बार उनके साथ बेतकल्लुफ़ होके उनकी टांग भी खींच देती हूँ, लेकिन हुनर हाट गई तो मुझे मुख्तार अब्बास नकवी के काम पे बहुत फ़ख्र हुआ।
हम्म।
बहुत बढ़िया इंतज़ाम हुआ है, देश भर से कारीगर आए। टेक्सटाइल मंत्री होने के नाते मैंने हैंडीक्राफ्ट का वहाँ जो नज़ारा देखा उसे देख के अपने देश के हुनर पर भी नाज हुआ और अपने सीनियर मंत्री पर भी।
आपने क्या खाया?
मैंने खाया नहीं, मुझे ईरानी साहब ने चेतावनी दी है कि मैं जितना कम खाऊं उतना अच्छा।
लिट्टी चोखा।
<laughs>
अच्छा, गालियां भी आपको बहुत सारी मिलती है, ट्रोलिंग भी आपकी बहुत सारी होती है, आप कैसे डील करती हैं?
नहीं करते,
डील ही नहीं करती हैं?
नहीं। मुझे लगता है कि जब हम इंटरनेट पर जाते हैं और एक पब्लिक फिगर के नाते जाते हैं तो हमें ये समझना होगा कि हमेशा इंसान के झोली में प्यार नहीं आएगा, पत्थर खाने की भी आदत करनी चाहिए। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं जो मर्यादित भाषा में आपसे संवाद नहीं करते। ऐसे लोगों को संस्कारित करने का मेरा इरादा इसलिए नहीं है क्योंकि वो जिम्मेदारी उनके माँ-बाप की है, मेरी नहीं है।
स्मृति जी, मुझे ये बताइए, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय में सबसे बड़ा आपका चैलेंज क्या है, आपका टारगेट क्या है? और स्पेशली मैं महिलाओं पर आना चाहती हूँ, ये एक बहुत शानदार सेशन है। एक महिला आपसे सवाल पूछ रही है और महिलाओं के लिए आप क्या करेंगे एक महिला मंत्री होने के नाते? मुझे लगता है बहुत स्ट्रॉन्ग।
मुझे लगता है हमारी सबसे बड़ी चुनौती यही है कि एक पुरुष मंत्री से कभी ये नहीं पूछा जाता पुरुषों के लिए क्या करेंगे। एक पुरुष मंत्री से ये नहीं पूछा जाता आप महिलाओं के लिए क्या करेंगे। तो हम जेंडर का भेदभाव अपनी प्रश्नावली में ही लाकर स्थापित कर देते हैं।
हम्म।
हम एक पुरुष मंत्री या पुरुष सांसद से कभी नहीं पूछेंगे अरे वाह आपने तो अच्छा फ्राइड राइस बनाया। और अगर हम चाहते हैं कि महिलाओं के प्रति कल्पना अथवा भावना बदले, विकसित हो, तो कहीं ना कहीं हमारी प्रश्नावली में या हमारे संवाद से ही उस बदलाव की शुरुआत होनी चाहिए।
हम्म।
आज अगर हम महिला की दृष्टि से देखें तो मेरे लिए गौरव का विषय ये है कि आज से छः साल पहले जब महिला काम करना चाहती थी, उसको ये कहा जाता था कि तुम्हारी एक सीमा है, उस सीमा से बाहर तुम अगर अपना व्यवसाय भी करना चाहो तो तुम्हारे पास क्रेडिट फैसिलिटी नहीं होगी। महिला की सीमा निर्धारित की जाती थी कि लोन लेना है तो परिवार में किसी पुरुष से बोला जाए, वो जाएगा बैंक में और वो फिर बाकी गतिविधि करेगा।
हम्म।
मुद्रा योजना जब आई तो पहली बार हमने देखा कि 15 करोड़ देश की महिलाओं ने अपने आप अपना बिजनेस प्रपोजल बैंक में सबमिट किया, बैंक के साथ वार्ता की, फिर लोन प्राप्त किया। देश में ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि आम हिंदुस्तानी औरत में इतनी क्षमता है, उसे बस मौके की ज़रूरत है। दूसरा विषय रूबिका, जो अक्सर ग्रामीण अंचल में महिलाएं कभी भी परिवार में, समाज में नहीं उठाती। हम शहरी तबके में देखते हैं ब्रेस्ट कैंसर की, सर्विकल कैंसर की चर्चा होती। आयुष्मान भारत जो कार्यक्रम है उसके चलते पहले एक साल में 75 लाख देश की महिलाओं ने ब्रेस्ट कैंसर का अपना टेस्ट करवाया। ये साधारण बात नहीं है। आज भी आप अगर जाएं तो घर में बैठकर सरेआम महिला इसकी चर्चा नहीं करती। 50 लाख से ज़्यादा औरतों ने सर्विकल कैंसर का अपना निरीक्षण करवाया। ये भी साधारण बात नहीं है क्योंकि ये चर्चा एक महिला अपने घर के बड़ों के साथ नहीं करती।
इसका मतलब मेरी सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में ऐसे ऐसे समाधान दिए हैं जिसके माध्यम से महिला अपना जीवन सर उठाकर जी सकती है।
हम्म।
और मेरा प्रयास है कि जो जिम्मेदारी मेरे पास महिला बाल विकास मंत्रालय में है उसके अंतर्गत इन्हीं प्रयासों को और सशक्त करूं।
हम्म। स्मृति जी, महंगाई महिलाओं से बड़ा रिलेटेबल टॉपिक रहता है। आप किसी भी महिला से बात करेंगे, ये महंगाई जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़े चली जा रही है। आपके ऊपर, आपकी सरकार पर ये आरोप लग रहे हैं कि आप अपनी इकोनॉमी पर बात नहीं करना चाहते, रोजगार पर बात नहीं करना चाहते, बढ़ते दामों पर बातचीत नहीं करना चाहते।
मैं आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहती हूं, प्रधानमंत्री ने संसद में कहा है कि इस पूरे सत्र में इकोनॉमी छोड़ के और किसी चीज पे बात मत करो, लेकिन ऑपोजिशन बात नहीं करना चाहता।
नहीं, हम बात करते हैं ना, ऑपोजिशन भले ही बात ना करें।
हाँ, आप, मैं इसलिए कह रही हूँ, ऑपोजिशन से बात करने के लिए बार बार प्रधानमंत्री ने कहा आप इकोनॉमी पे बात कीजिए। मैं आप अगर इकोनॉमी पे बात करना चाहती हूँ, टेक्सटाइल में भी एक भूमिका निभाती हूँ। आप अपने चैनल के माध्यम से या हिंदुस्तान में शशि जी के अखबार के माध्यम से एक स्टडी करवा लीजिए। इस बजट में एंटी डंपिंग को पीटीए पे हटाया गया। कई लोगों के समझ नहीं आया कि ये है क्या विषय। विश्व भर में जो कपड़ा बनता है वो मैनमेड फाइबर से 70% उसकी सप्लाई होती है। हिंदुस्तान सिर्फ 30% सप्लाई कर पाता है। क्यों? क्योंकि 30 साल से जो हमारा उसका रॉ मटेरियल था उसके ऊपर सतत सरकारों ने एंटी डंपिंग लगा रखी थी। इसका मतलब रॉ मटेरियल नहीं मिल रहा था तो इंडस्ट्री कैसे शुरू हो? वो इंडस्ट्री ऐसी है जिसमें 70% नौकरियां महिलाओं को मिलती है। और पहली बार उस 30 साल के इतिहास को हटाकर, एंटी डंपिंग हटाकर, रॉ मटेरियल को आप कंपेटिटिव रेट्स में लाकर आज हिंदुस्तान को पहली बार ये मौका मिल रहा है कि विश्व स्तर की हम लोग स्पर्धा कर सकें और सबसे ज़्यादा 70% नौकरियां महिलाओं को दे सकें।
हम्म।
पहली बार नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन बना। आज जो आपने ये सब लगा रखा है पीछे, ये टेक्निकल टेक्सटाइल का हिस्सा है। बहुत कम लोग ये जानते हैं। इसरो जो स्पेस अपने वो लॉन्च करता है, उसका जो कोन होता है शटल का, सैटेलाइट का, वो टेक्निकल टेक्सटाइल का फाइब, कार्बन फाइबर का बना होता है। एयरपोर्ट जब आप जाते हैं, ऊपर जो कनाते लगी होती हैं, कपड़े की नहीं होती, टेक्निकल टेक्सटाइल की होती हैं।
तो सब इतना अच्छा हो रहा है तो हमारी इकोनॉमी क्यों नहीं अच्छा कर रही है?
इस पूरे इस पूरे नहीं, मैं आपको मैं आपको उसका दे रही हूँ रूबिका जी, नंबर्स के साथ दे रही हूँ। इस देश में कभी भी एच एस एन कोड मतलब स्टैंडर्ड नहीं था टेक्निकल टेक्सटाइल का। हमारी सरकार ने जनवरी में 207 आइटम्स का स्टैंडर्ड बनाया। नेगेटिव ट्रेड बैलेंस 50% बेहतर हुआ है, इंपोर्ट कम हुआ है 20%।
इसीलिए मैं कह रही हूँ, प्रधानमंत्री बार बार कहते हैं कि सदन में करो ना चर्चा, और वो चर्चा नहीं करना चाहते क्योंकि उनको जवाब देना होगा तीस साल से आपने पीटीए के ऊपर एंटी डंपिंग क्यों नहीं हटाई, उन्हें जवाब देना होगा। टेक्निकल टेक्सटाइल आज जूट से लेके कॉटन तक हमारे देश के सभी किसानों की मदद कर सकती थी, आपने क्यों नहीं मिशन बिठाया?
अभी भी जवाब वही दे।
मैं आपको वही तो कह रही हूँ कि मैंने आपके सामने ये सारे जवाब दिए हैं। सत्तर प्रतिशत जहां पर जिस क्षेत्र में नौकरियां औरतों को मिल सकती हैं वो क्षेत्र आपने रॉ मटेरियल से बंद कर रखा है।
तो आप कह रही हैं सब हम्म, तो स्मृति आ, आप ये कह रही
आज हमने पहली बार खोला है और अभी तो सेशन बाकी है, दो तारीख से पूरा होगा, मेरी नोटिफिकेशन निकलेगी।
हम्म, तो आप ये कह रही हैं सब बढ़िया चल रहा है, किसी तरह की कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है।
मैं रूबिका जी ये कह रही हूँ कि चुनौतियां बहुत सारी हैं और उन चुनौतियों का समाधान देने की क्षमता इस सरकार में है। निर्मला सीतारमन स्वयं देश में बजट के बाद हर शहर में गई और बोला कि जो मैंने बजट में प्रस्तुत किया है, अगर उसमें कोई आपको लगता है त्रुटि हुई है, उसमें कोई समाधान देना है, अथवा बजट से आगे बढ़कर भी अगर मुझे कोई आपको समर्थन देना है, आप बताइए, हम तैयार हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि देश का वित्त मंत्री बजट प्रस्तुत करने के बाद शहर शहर जा रहा है, लोगों से स्वयं मिल रहा है। सरकार संवाद में है इकोनॉमी को लेकर भी, लेकिन क्योंकि पॉलिसी पे कटाक्ष करना ऑपोजिशन का अधिकार है, तो संसद में गरिमामय एक स्थिति में करिए ना वो बातचीत।
हम्म,
और प्रधानमंत्री ने स्वयं कहा है कि अगर अगर प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा है कि अगर मैं रूबिका जी, प्रधानमंत्री ने स्वयं कहा है, आप कह रही हैं संवाद से क्या, कैसी इकोनॉमी, मैं आपको बताती, आपने कहा, मैंने, मैं नीति की बात कर रही हूँ, आपको मैं नीति की बात बताती हूँ।
आप कह रही हैं संवाद से, संवाद से इकोनॉमी ठीक हो जाएगी। स्मृति जी, संवाद, मैं कह रही हूँ संवाद से इकोनॉमी ठीक होगी या नीति से? नीति से इकोनॉमी ठीक होगी या संवाद से?
संवाद इंडस्ट्री ने हमसे किया कि अगर औरतों को इस क्षेत्र में जहां पर सत्तर परसेंट नौकरियां मिलती हैं अगर देना है तो ये ये कदम सरकार को उठाने चाहिए, सरकार ने उठाए। वो संवाद का ही परिणाम है।
हम्म, तो
आप कहते हैं जब तक आप उनसे संवाद ना करो जिनको हम अधिकृत नहीं करते तब तक आपका संवाद अधूरा है।
तो फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की तरफ आप लोग अग्रसर हैं।
हमारी ही सर, देखिए five trillion, absolutely, and why should it not?
Will it happen Smriti ji?
Five trillion dollar economy सिर्फ मोदी का सपना नहीं है, देश के लिए लक्ष्य है। क्या इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए हमारी राजनीति कुछ भी हो, हम सबको मिलकर नहीं लगना चाहिए? क्यों उड़ाएंगे हम इस लक्ष्य का उपहास? अरे जब तक बुलंद सपने नहीं देखोगे तो उन सपनों को साकार करने की हिम्मत कहां से जुटाओगे?
बुलंद सपने से याद आया, I think I must ask this question. Gujarat में एक बड़ा बुलंद सपना देख बैठे हैं ट्रंप, कह रहे हैं एक करोड़ लोग आएंगे, कहां से लाएंगे आप?
भाई मैं ट्रंप की प्रवक्ता नहीं हूं, मोदी की थोड़ी बहुत बन सकती हूं।
आज आप बात करते हैं इकोनॉमी की, जो आपके सबसे बड़े ट्रेडिंग पार्टनर हैं, जिनके साथ व्यवस्थाओं को और हम सशक्त कर सकते हैं, नई ट्रेड और इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी खोल सकते हैं। तो हमारे देश की सभ्यता क्या रही है कि जब लक्ष्मी घर आती है हम किवाड़ बंद करते हैं क्या? तो अगर एक देश जो नाम ना, माना जाता है पूरे विश्व में एक सशक्त इकोनॉमी के रूप में, अगर वो हिंदुस्तान के प्रति एक दोस्ती का हाथ बढ़ा रहा है तो उस हाथ को झटका जाए।
ट्रंप कह रहे हैं कि मुझे मोदी से प्रॉब्लम नहीं है, पर इस देश ने मेरे साथ सलूक अच्छा नहीं किया। अब देश बड़ा या मोदी?
भाई ऐसा है कि मोदी भी इस देश ही का नागरिक है ना, मोदी भी इसी देश का नागरिक है और मोदी भी इसी देश के 303 सीटों पर जनता ने चुनकर उनको प्रतिनिधि बनाया है।
नहीं, पर उन्होंने तो बाइफिकेशन कर दिया, नो डाउट अबाउट इट. लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मुझे मोदी पसंद है, देश ने।
वो इस सेवक पसंद है उनको,
हम्म
इस देश के सेवक को गले लगाने आ रहे हैं। इससे बड़ा क्या हिंदुस्तान के लिए गर्व की बात होगी।
टाइम्स अप ये कहा जा रहा है, लेकिन Smriti ji never never up.
Time is never up for women. और मैं तो शशि जी से कहना चाहती हूँ, दो औरतें बैठी थी बात करने के लिए, पहले के पांच मिनट वो खा गए।
<laughs> हाँ, इस लिहाज से शशि जी को हमें पांच मिनट एक्स्ट्रा देने चाहिए थे, but next time.
तो शशि जी आप महिला विरोधी हैं, औरतें बैठती हैं बात करने, आप उनकी बात काट देते हैं।
<laughs> Thank you Smriti ji, all the best.
Pleasure. Rubika, I just want to say, आप हैं, आपके चैनल की बाकी महिलाएं हैं, आज कई बेटियां भी यहाँ पर आई हैं, हिंदुस्तान अखबार में भी कई महिला पत्रकार होंगी, और मैं आज 8 मार्च तो है नहीं, लेकिन मैं कहना चाहूँगी कि एक महिला होने के नाते आप सब महिलाएं, मेरा भी उतना ही गौरव है जितना कि यहाँ बैठे पुरुषों का है।
How sweet. Thank you, thank you Smriti ji.